Welcome to Arvindu classes. Today we are going to discuss the current affairs of 9, 10, 10th of December 2022. And इन दो दिनों में जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ बना था वह था आम आदमी पार्टी से रिलेटेड। आम आदमी पार्टी को अब नेशनल पार्टी का दर्जा दे दिया गया है। इसको recognise as national party election commission of India ने किया है। किसी भी पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जाता है इलेक्शन कमीशन के द्वारा। जो हैंडबुक जारी किया गया था 2019 में, उनमें कुछ गाइडलाइंस दिए हैं, उन्हीं के अनुसार नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जाता है। तो देख लेते हैं हम उन गाइडलाइंस को कि क्या-क्या गाइडलाइंस थे। तो पहला है कि recognised in four or more state as state party, first one. Second one है कि लास्ट लोकसभा या असेंबली इलेक्शन में यदि टोटल वैलिड वोट्स का 6% वोट शेयर मिला हो उस पार्टी को, एंड साथ में ही कंपलसरी है कि एटलीस्ट 4 एमपी उनके होने चाहिए लास्ट लोकसभा इलेक्शन में। तो ये दूसरा कंडीशन हो गया। तीसरा कंडीशन है कि at least 2% of total seat in Lok Sabha जो है उनके पास होने चाहिए, और साथ ही वह एक स्टेट से नहीं, कम से कम 3 स्टेट से। अगर कोई पार्टी इन तीनों में से कोई भी कंडीशन को सेटिस्फाई करती है तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया उसे नेशनल पार्टी का दर्जा देती है। यदि हम आपकी बात करें तो आप अभी पा-, दिल्ली और पंजाब में जो है पावर में है। पंजाब में तो खैर बहुत बड़ी मेजोरिटी लाके इन्होंने अभी सरकार बनाई है। गोवा के असेंबली इलेक्शन में भी आप देखेंगे तो इनका जो वोट शेयर है वह 6.77% रहा था। एंड अभी हाल ही में संपन्न हुए गुजरात के असेंबली इलेक्शन में इनका जो वोट शेयर था वह था 13%। अभी रिसेंटली जो असेंबली इलेक्शंस गुजरात और आपको पता है हिमाचल में हुए थे, उनमें हिमाचल में इन्हें 0 सीट्स मिले थे, 0 सीट्स इन हिमाचल प्रदेश। अब हम देखते हैं कि, अ, किस तरह से आपको जो है, अ, ये नेशनल पार्टी का दर्जा दिया गया, उसने किस तरह से क्राइटेरियाज को फुलफिल किया था। तो गुजरात में पता है आपका जो वोट शेयर था वो 12-13% के करीब था। एंड इस तरह से इन्होंने जो एक क्राइटेरिया था कि 6% वोट शेयर होना चाहिए एंड एटलीस्ट 2 सीट्स होना चाहिए स्टेट पार्टी के लिए, वो इन्होंने फुलफिल कर दिया। तो पहला स्टेट जो हुआ जहां स्टेट पार्टी है वह गुजरात है, और इसके पहले ऑलरेडी यह जो है 6% वोट एंड प्लस 2 सीट्स वाला जो कंडीशन है स्टेट पार्टी होने के लिए वह फुलफिल कर चुके हैं दिल्ली, पंजाब और गोवा में। तो इस तरह से दिल्ली, पंजाब एंड गोवा इन 4 जगहों पर इन्हें स्टेट पार्टी का दर्जा प्राप्त है। तो ऑटोमेटिकली यह नेशनल पार्टी यहां से बन जाते हैं। ठीक है, आपको और बता दें कि भारत में अभी इलेक्शन कमीशन ने टोटल 8 पार्टीज को नेशनल पार्टी का दर्जा दे रखा है, और आप अभी जो नेशनल पार्टी बना तो ये 9th number में होगा। इसके पहले 8 कौन से थे जिनको नेशनल पार्टी का दर्जा दिया गया है? तो वह था कांग्रेस, बीजेपी, मायावती जी की पार्टी जो बीएसपी है, Bahujan Samajwadi party, communist party of India, CPIM, Sharad Pawar ji की नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी, ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस और मेघालय बेस्ड जो एक पार्टी है नेशनल पीपल्स पार्टी। ये टोटल आठ पार्टी एंड प्लस वन आप। अब टोटल भारत में नाइन नेशनल पार्टीज हो गए हैं। यदि हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करें तो आर्टिकल 324 से यह आता है, 1950 में इसका स्थापना किया जाता है, अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट करते हैं। एंड जो स्ट्रेंथ की यदि हम बात करें तो यहाँ दो इलेक्शन कमिश्नर और साथ ही एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। इनका जो सैलरी एंड अलाउंस होता है वह सिमिलर टू जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट होता है। इनका टेन्योर आइदर सिक्स ईयर या सिक्सटी फाइव ईयर्स ऑफ एज, दोनों में से जो पहले आ जाए वह रिटायर हो जाएंगे। रिमूवल इनका किया जा सकता है, uh, in the same manner as the, uh, जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। क्वालिफिकेशंस कोई कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा नहीं है एज सच, एंड रीअपॉइंटमेंट को रोका भी नहीं गया है, दोबारा ये रीअपॉइंट हो सकते हैं। Next current affair is regarding the drone delivery hub. Meghalaya government ने अभी हाल ही में एशिया का पहला ड्रोन डिलीवरी हब शुरू किया है। आप ये देख रहे हैं, ये ड्रोन जो है वह दवाइयां और मेडिकल इक्विपमेंट्स लेकर एक जगह से दूसरे जगह पर ले जा रही है। खास करके यह रिमोट एरियाज के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। रिमोट एरियाज में डिलीवरी करना यह बहुत बड़ा चैलेंज था, खास करके नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में, क्योंकि वहाँ का टेरेन जो है वो सपोर्ट नहीं करता है हर जगह आप रोड और ब्रिज बना सकें। The next current affairs is related to Mount Semeru volcano. Mount Semeru volcano आपको यह पहले जान लेना चाहिए इसका लोकेशन क्या है, तो यह जावा में है। जावा कहाँ है? तो जावा इंडोनेशिया में है। इंडोनेशिया साउथ ईस्ट एशिया का एक कंट्री है, राइट। एंड सेमेरू को हम लोग ग्रेट माउंटेन के नाम से भी जानते हैं and it is one of the most active volcano है जावा का। न्यूज में इसलिए था क्योंकि रिसेंटली यह इरप्शन हो गया। मोस्ट ऑफ द टाइम ये जो वोल्केनोज हैं और इंडोनेशिया के वो न्यूज में आते रहते हैं क्योंकि वहाँ अक्सर इरप्शन होता रहता है। पूरे इंडोनेशिया को आप जब देखेंगे तो वहाँ कई सारे आपको वोल्केनोज दिखेंगे एंड इसका कारण है because Indonesia is located near a subduction zone, जहाँ की इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट जो है सबडक्ट करता है अंडर यूरेशियन प्लेट। ये तलांग है, माउंट मेरापी, सेमेरू यहाँ हो गया, क्राकटाउ हाल ही में न्यूज में रहा था। इसके अलावा भी बहुत सारे और हैं जिनको आप देख सकते हैं, ठीक है। तो हम एक बार लोकेशन देख लेते हैं कि इंडोनेशिया का और जावा का लोकेशन जो है बड़े मैप पे कहाँ है। अब हम देख लेते हैं माउंट सेमेरू इन इंडोनेशिया कहाँ पे इसका लोकेशन है। तो चलिए हम इंडोनेशिया चल रहे हैं। यह माउंट सेमेरू आप यहाँ देख सकते हैं, यह है जावा आइलैंड पर स्थित। This is Mount Semeru.
यहाँ आप देख सकते हैं कि यह जावा आइलैंड पर स्थित यह माउंट सेमेरू है और यह जो रीजन आप देख रहे हैं this is the subduction zone. Subduction zone है जहां इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, जैसा कि मैंने अभी बताया था, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट जो है सबडक्ट कर रहा है अंडर यूरेशियन प्लेट, राइट। और इसलिए यह रीजन काफी एक्टिव होता है, बहुत ज्यादा आपको वोल्केनिक इरप्शंस देखने को मिलते रहेंगे। एंड आप ये बताएं कि क्रिसमस आइलैंड किस देश को, कंट्री को बिलोंग करता है, मुझे कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे। The next news is regarding the dairy industry in Sri Lanka. हाल ही के दिनों में आप देखेंगे तो श्रीलंका को भारत ने बहुत ज्यादा मदद की है। सिर्फ हम चाइना की तरह पैसे से ही मदद नहीं कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि श्रीलंका खुद अपने पैरों पे खड़ा हो सके, इसलिए हम उनकी कैपेबिलिटीज को बिल्ड करने की हमेशा कोशिश करते हैं, सो that कि उनको पैसे मांगने की ही जरूरत ना पड़े। और सेम काम, सेम तरह की हेल्प हम पूरी दुनिया में करते हैं, जैसे अफगानिस्तान हो, श्रीलंका हो, या फिर, अ, नेपाल हो, भूटान हो। हम लोग कैपेसिटी बिल्डिंग पे बहुत ज़्यादा जोर देते हैं। सिर्फ चेकबुक डिप्लोमेसी हमें करनी नहीं आती कि हम लोग चेकबुक, अ, पे पैसे उन्हें दे दिए और बाद में जब वो रीपे ना कर पाए तो उनके जो है सो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को कैप्चर कर लेना। ये सेम डिप्लोमेसी चाइना करता आया है, हमारी वह पॉलिसी कभी नहीं रही। तो हमारी जो यह इसी पॉलिसी के तहत हमने क्या किया, श्रीलंका का डिपेंडेंसी जो है वह घटे, रिड्यूस हो, इसके लिए हमने वहाँ का जो मिल्क इंडस्ट्री है, डेयरी इंडस्ट्री है, उसे स्ट्रांग करने की कोशिश की, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेड मिल्क पे श्रीलंका डिपेंड करता है। तो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड जो हरियाणा में है, इसने टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड किया है वहाँ की डेयरी इंडस्ट्री को। इंडिया बहुत बड़ा जो है प्रोड्यूसर है पूरे वर्ल्ड में, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मिल्क का। श्रीलंका के बारे में आपको बेसिक पता है कि श्रीलंका का कैपिटल श्री जयवर्धने है एंड वहाँ के प्रेसिडेंट रानिल विक्रमसिंघे हैं। Next news is regarding the migration and development brief 2022। यह एक रिपोर्ट है जो वर्ल्ड बैंक जारी करता है। इसको कुछ की फाइंडिंग्स को हम लोग देख लेते हैं। यह इंडिया के बारे में बता रहे हैं कि India is expected to receive record 100 billion dollar of remittances in 2022। 2022 में 100 बिलियन डॉलर रिमिटांसेस हमारे पास आएंगे, जो कि पिछले साल की तुलना में करीब करीब 11 बिलियन डॉलर ज़्यादा है। 89.4 बिलियन डॉलर 2021 में आए थे और 2022 में ऐसा मानना है कि 100 बिलियन डॉलर या उससे भी अधिक आ सकते हैं। अभी देखिए, डिस्पाइट रीचिंग हिस्ट्रिक माइलस्टोन, कहा जा रहा है कि ये जो टोटल रिमिटांस आएगा वो इंडिया के जीडीपी का मात्र 3% ही रहने वाला है 2022 में।
अदर टॉप रिसिपाइंट जिनकी बात की जा रही है इस रिपोर्ट में वो हैं Mexico, China, Egypt and Philippines. देखिए, वर्ल्ड बैंक ग्रुप में पांच इंस्टीट्यूशंस आते हैं, यह नाम याद रखना इंपॉर्टेंट है। आईबीआरडी पहला, आईबीआरडी का मतलब International Bank for Reconstruction and Development. दूसरा IDA, International Development Association, IFC International Financial Corporation, MIGA Multilateral Investment Guarantee Agency, और पांचवा है ICSID International Centre for Settlement of Investment Disputes. Bharat इनमें से जो है चार का तो सिग्नेटरी है, ऊपर वाली है चारों का, लेकिन Bharat International Centre for Settlement of Investment Dispute इसका सिग्नेटरी नहीं है। Next news is from IIT Delhi. IIT Delhi ने एक डिवाइस बनाया है पावरलेस हीटिंग टेक्नोलॉजी के बेसिस पे। यह एक लो कॉस्ट हीटिंग सिस्टम होगा जो प्लेन वाटर से कहीं भी एक्टिवेट हो सकता है, एनी टाइम एनीवेयर, एंड यहाँ हीटिंग के लिए आपको किसी तरह के फ्यूल या इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। सो, यह किसी भी लोकेशन पर एक हीटिंग सॉल्यूशन के तरह एक्ट कर सकता है एंड, uh, यह इतना हीट जनरेट कर सकता है कि किसी भी फूड या बेवरेज को हीट कर सकता है by, uh, up to 60 to 70 degree Celsius. And इसके जो बाई प्रोडक्ट होंगे वह होंगे, uh, नेचुरल मिनरल्स। ये नेचुरल मिनरल्स जो हैं इनको आप सॉइल में कहीं भी डिस्पोज ऑफ कर सकते हो, which do not have any toxic effect. The next news is related to Kanger Valley National Park. Kanger Valley National Park आपको पता होना चाहिए यह छत्तीसगढ़ में है एंड यहाँ bird watchers recorded over 200 bird species, इसलिए न्यूज में था। बर्ड वॉचर्स जो हैं, जिनको ऑर्निथोलॉजिस्ट भी कहते हैं, जो पक्षियों पर अध्ययन करते हैं, तो ये इन्होंने देखा कि यहाँ करीब करीब 200 की संख्या में बर्ड स्पीसीज हैं। एंड यदि हम बात करें कांगर घाटी नेशनल पार्क या कांगर वैली नेशनल पार्क की, तो आपको यहाँ कुछ जो स्पीसीज हैं वो इंडेमिक यहाँ की मिलेंगी, जैसे बस्तर हिल मैना। ये बस्तर हिल मैना जो है, अ, छत्तीसगढ़ का, अ, स्टेट बर्ड भी है। माउस डियर भी यहाँ पाया जाता है। कांगर रिवर यहाँ से फ्लो होती है, इसलिए हम इसे कांगर वैली नेशनल पार्क के नाम से जानते हैं। छत्तीसगढ़ की बात कर रहे हैं तो छत्तीसगढ़ में कुछ और भी आपको नेशनल पार्क देखने को मिल जाएंगे, जैसे गुरु घासीदास नेशनल पार्क। आपको पता होना चाहिए कि यह कंटिग्यूअस है संजय नेशनल पार्क जो एमपी में है, उसी का यह कंटिग्यूअस पार्ट है। पहले जब छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश एक हुआ करते थे तो संजय नेशनल पार्क ही हुआ करता था, लेकिन बंटवारे के बाद जो पोर्शन नेशनल पार्क का छत्तीसगढ़ में आया उसका नाम गुरु घासीदास नेशनल पार्क रख दिया गया।
एक और नेशनल पार्क जो छत्तीसगढ़ में है वह है इंद्रावती नेशनल पार्क। इसका नाम Indravati national park Indravati river के नाम पे रखा गया है, जो गोदावरी की एक ट्रिब्यूटरी है। आपको यहाँ वाइल्ड एशियन बुफेलोज की पॉपुलेशन देखने को मिल जाती है। सो, ये टोटल तीन नेशनल पार्क आपको छत्तीसगढ़ में देखने को मिलते हैं। कुछ और भी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स आपको यहाँ दिखाए गए हैं, you can take a look at it. Next news is regarding the Dina Boluarte. यह न्यूज में इसलिए थी क्योंकि यह पेरू की पहली फीमेल प्रेसिडेंट बनी है। पेरू कहाँ है? तो पेरू एक साउथ अमेरिकन कंट्री है जो कि पैसिफिक के कोस्ट पे है। हम इसे एक बड़े मैप पे अभी देख लेते हैं। हम चल रहे हैं पेरू को देखने के लिए। पेरू एक साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट का कंट्री है। आप देख सकते हैं इसकी जो बाउंड्री है वह पैसिफिक कोस्ट से लगती है, यह पैसिफिक ओशियन है। एंड इसके नॉर्थ में इक्वाडोर, और इसकी बाउंड्री आप देखेंगे तो इधर ब्राजील से भी लगती है, ब्राजील, यह है ब्राजील, ठीक है। और इसके साउथ में आप देखेंगे तो एक कंट्री है जिसे हम कहते हैं चिले, यह है चिले। पेरू का कैपिटल आपको देखने को मिलेगा लीमा, पेरू का कैपिटल है लीमा। ब्राजील का कैपिटल कहाँ है आप हमें बताएं। So that's all for today, we will see tomorrow. Thank you, thank you so much.